जय हिंद दोस्तों, मैं मनीष मिश्रा, ABHINANDAN_CLASSES_REASONING BY MANISH SIR में आपका स्वागत है। आज हम REASONING का एक और महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है लुप्त संख्या अर्थात missing number. किसी भी exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ये chapter most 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 important हो जाता है, क्योंकि आप कोई भी exam उठा के देख लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। और मैं इस बात का विश्वास दिलाता हूँ, आज के लेक्चर को अटेंड करने के बाद आप पूरी लाइफ missing number के क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे और विद इन सेकंड सॉल्व करना सीख जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। बस आपको इस लेक्चर को शुरू से लास्ट तक देख लेना है, उसके बाद आप कोई भी क्वेश्चन कभी गलत नहीं करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा, संख्या पर आधारित कुल चार चैप्टर बनते हैं। पहला बनता है संख्या श्रृंखला, दूसरा बनता है संख्या सादृश्यता, तीसरा बनता है संख्या वर्गीकरण और चौथा बनता है लुप्त संख्या, जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। एक मजे की बात यह है कि जो शुरू के तीन चैप्टर हमने बोला, जैसे कि संख्या श्रृंखला, संख्या सादृश्यता और संख्या वर्गीकरण, ये तीनों चैप्टर हमने यूट्यूब पे बहुत ही क्रमबद्ध तरीके से पढ़ा रखा है। अगर आपने उन तीनों चैप्टर को नहीं पढ़ा है तो मैं उन तीनों चैप्टर का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, उन तीनों चैप्टर को आप देख सकते हैं। फिर आप इस वाले चैप्टर को भी देख सकते हैं। कुल मिला के मैं ये कहूं तो ये नंबर्स के जो चार टॉपिक हैं, इन चारों से ही क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनता है। तो संख्या श्रृंखला, संख्या सादृश्यता और संख्या वर्गीकरण का लेक्चर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। आज फिलहाल हम लुप्त संख्या पढ़ेंगे और आज ही वाले लेक्चर में समाप्त भी कर लेंगे। पहले तो आप ये देखिए, इसका मुझे आंसर बिल्कुल नहीं चाहिए, आंसर चाहिए ही नहीं, बस मैं आपको ये दिखा रहा हूं कि लुप्त संख्या का क्वेश्चन ऐसे ही आता है। आव्यूह में कुछ नंबर आते हैं। आव्यूह का मतलब होता है एक ऐसी आकृति जो रो और कॉलम से मिलके बना हो। देखिए ये रो और कॉलम से मिलकर बना है तो इसे आव्यूह बोलेंगे। तो यहाँ होता क्या है, आव्यूह में कुछ नंबर आते हैं और एक जगह मिसिंग होता है। बेसिकली है क्या, ये नंबर जो है किसी लॉजिकल पैटर्न के साथ आए हुए हैं। उस लॉजिकल पैटर्न को हमें पहचानना होता है और वही लॉजिकल पैटर्न हमें यहाँ लगा के भर देना होता है, क्या आएगा इसका आंसर आप लास्ट में करेंगे, अभी जाते जाते बीच में ये क्वेश्चन आएगा। फिलहाल मैंने आपको ये बताया क्वेश्चन आता कैसे है। आव्यूह में नंबर्स आते हैं, कहीं एक जगह मिसिंग होता है, उस आव्यूह के लॉजिक को पहचान के हमें वहां क्या आएगा भरना होता है। अरे क्लियर है? आइए अब बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं, इसका आंसर करेंगे, टेंशन नहीं लेना है। चलिए बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। हाँ, इसको हल करने के कुछ मैंने नियम लिख रखे हैं। जैसे आप ये समझिए, नियम नंबर एक क्या है, यदि तीन गुणे तीन का आव्यूह है, मान लेते हैं तीन गुणे तीन का आव्यूह है, हालांकि कितने का भी हो सकता है, लेकिन एक माइंड सेटअप बनाइए। अगर मान लेते हैं तीन गुणे तीन का आव्यूह है, तो आगे क्या लिखा है मैंने देखिए, तो रो या कॉलम में किन्हीं दो से तीसरा बनता है। तो होता क्या है, मान लेते हैं ऐसे तीन गुणे तीन का मैट्रिक्स है, आव्यूह है, जिसमें नंबर्स भरे हुए हैं। तो होता क्या है, किसी दो रो से तीसरा बनाता है। जैसे इन दोनों से ये बना सकता है, या इन दोनों से ये बना सकता है, या इन दोनों से ये बना सकता है, या ऐसा भी हो सकता है किन्हीं दो कॉलम से तीसरा कॉलम बनाए। जैसे इन दोनों से हो सकता है ये बनाए, इन दोनों से हो सकता है ये वाला बनाए, या हो सकता है इन दोनों से ये बनाए। तो होता क्या है, किसी दो से तीसरा बनाता है, किसी दो से तीसरा बनाता है, या तो इधर या तो इधर। ये तो नियम नंबर एक है। अरे क्लियर है? तो हमारा माइंड सेटअप पहले ये होना चाहिए कि मुझे बड़ा वाला नंबर बनाना है। अगर दो छोटे नंबर एक बड़ा वाला नंबर है तो मुझे उन्हीं दोनों से वो बड़ा वाला नंबर बनाना है। वो रो में भी हो सकता है, वो कॉलम में भी हो सकता है। तो नियम नंबर एक ये है। नियम नंबर दो क्या है, कभी-कभी कोई संख्या नहीं बनाते बल्कि एक समानता रखते हैं। अब जरूरी नहीं रहता कि हर बार किन्हीं दो से तीसरा बनाए, हर बार किन्हीं दो से तीसरा बनाए ऐसा जरूरी नहीं है। कभी-कभी वो कुछ नहीं बनाते, कुछ बनाते ही नहीं। इसमें जो नंबर है ना वो एक लॉजिकल, अ, रिलेशन पे रख देते हैं। जैसे ये वाला इसका डबल रख दे, ये वाला इसका तीन गुना रख दे, फिर यहाँ भी ये वाला इसका डबल रख दे, ये वाला इसका तीन गुना रख दे, फिर यहाँ वाला ये इसका डबल है तो ये वाला हम तीन गुना कर देंगे। ऐसे ही मतलब कुछ भी रिश्ता हो सकता है, पाँच का गए, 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 पाँच का गए कर देंगे। तो कभी-कभी कुछ बनाता नहीं है, इसमें आपसी रिश्ते ही रख देता है, बस वही रिश्ते देख के हमें रख देना होता है। तो हर बार बनाए जरूरी नहीं है, कभी-कभी आपसी संबंध भी रखता है। अभी ये सब प्रैक्टिकल करवाएंगे ना, एकदम मजा आ जाएगा। बस एक माइंड सेटअप बनाइए कि ये तीन ही काम पर, तीन ही पैटर्न हमें सीखने हैं। और तीसरा क्या है, कभी-कभी रो या कॉलम का योग नियत रखता है। मतलब जरूरी नहीं हर बार कुछ बनाएगा ही। कभी-कभी क्या होता है, आप ये रो जोड़ेंगे, मान लेते हैं पचास आ रहा है, तो यहाँ भी जोड़ने पे पचास आ रहा है, तो कुछ ऐसा भर देंगे कि यहाँ पचास आ रहा है। ऐसे ही कॉलम में भी हो सकता है, हो सकता है ये जोड़ूं यहाँ सत्तर आ रहा है, ये भी जोड़ रहा हूँ यहाँ सत्तर आ रहा है, तो कुछ ऐसा भर देंगे कि यहाँ भी जोड़ने पे सत्तर आ जाए। तो तीन नियम काम करता है ये, ये चैप्टर तीन तरीके से सेट होता है। नियम नंबर एक, किसी दो से तीसरा बने, यही सबसे ज्यादा होता है। नियम नंबर एक ही होता है सबसे ज्यादा, किसी दो से तीसरा बने, किसी दो से तीसरा बने। अगर तीन बाय तीन का मैट्रिक्स है तो किसी दो से तीसरा बने। ये ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है। कभी-कभी कुछ नहीं बनाता, आपसी रिश्ते देता है। कभी-कभी क्या करता है, रो या कॉलम का योग नियत रखता है। अब आइए, अब मेरे साथ बने रहिए। पहले मैं आपको इसमें एक्सपर्ट बनाऊंगा, फिर मैं आपको इसमें एक्सपर्ट बनाऊंगा, फिर मैं आपको इसमें एक्सपर्ट बना दूंगा। अरे क्लियर है? आइए क्वेश्चन नंबर एक शुरू करते हैं। अच्छा, शुरू का एक दो तीन मुझे करने दीजिएगा, उसके बाद पहले आप करेंगे, उसके बाद मैं करूंगा। अच्छा एक बात और है, जैसे संख्या श्रृंखला अगर आपने मुझसे पढ़ा हो तो वहाँ एक प्री माइंड सेटअप होता था कि पहले ये सोचना है, फिर ये सोचना है, फिर ये सोचना है, फिर ये सोचना है। ऐसे ही संख्या सादृश्यता में प्री माइंड सेटअप रहता था कि ये सोचना है, फिर ये सोचना है, फिर ये सोचना है, फिर ये सोचना है। संख्या वर्गीकरण में भी प्री माइंड सेटअप था कि ये सोचना है, ये सोचना है, फिर ये सोचना है। लेकिन missing number में ऐसा कुछ नहीं होता, बस आपको ये सोचना है कि आपको ये सोचना है कि हमें छोटे-छोटे नंबरों से बड़ा नंबर बनाना है।
अब कैसे बनेगा? हथियार आपके पास जोड़ है, घटाना है, गुणा है, भाग है, वर्ग है, घन है। अब आइए एक दो तीन मैं करूंगा, उसके बाद आप करेंगे। जैसे देखिए एक तीन गुणे तीन का मैट्रिक्स है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये बनता है कि सर इसे बाएं से दाएं सोचें या ऊपर से नीचे सोचें। तो आप एक अनुभव के बाद आराम से समझ पाएंगे कि सर ये बाएं से दाएं अगर आप सोचिए तो छोटा छोटा बड़ा कॉम्बिनेशन है, इसलिए आइए बाएं से दाएं ही सोचते हैं। अब बाएं से दाएं सोचते हैं। अब बात यह है कि दो छोटा नंबर और एक बड़ा नंबर, तो कुल मिला के आप ये सोचिए कि आपको पाँच सोलह से सतहत्तर बनाना है, आपको पाँच सोलह से सतहत्तर बनाना है। आइए प्रयास करते हैं कैसे बनाए। अगर मैं सोलह पाँच जोड़ूंगा तो इक्कीस दूर रह जाऊंगा, लेकिन अगर मैंने सोलह पंचे अस्सी कर दिया तो सतहत्तर के करीब पहुंच जाऊंगा। तो सोलह पंजे अस्सी और अस्सी से तीन कम सतहत्तर। अगर सच में ये लॉजिक है तो आइए यहाँ पे कंफर्मेशन करते हैं। यहाँ पे भरना है तो यहाँ पे कंफर्मेशन करते हैं। उन्नीस गुणे आठ एक सौ बावन, और एक सौ बावन से मुझे लगता है तीन कम करेंगे एक सौ उनचास। यानी जो लॉजिक यहाँ था कंफर्मेशन हो गया कि उन छोटे नंबरों का गुणा कर रहा है और फिर माइनस कर दे रहा है, माइनस तीन कर दे रहा है। तो बस हमें भी यहाँ क्या करना है, गुणे तीन कर, गुणा कर देना है और माइनस तीन कर देना है। अब ये कितना हो जाएगा, बारह गुणे तेरह करेंगे तो एक सौ बीस, बारह दही हम एक सौ बीस, बारह तिया छत्तीस, एक सौ छप्पन और एक सौ छप्पन में से तीन गया एक सौ तिरपन, खत्म। अरे क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो यही हमें करना है कि इन्हीं दो नंबरों से तीसरा नंबर बनाना है। अगर तीन बाई तीन का मैट्रिक्स है, चार बाई तीन का हुआ, पाँच बाई चार का हुआ, तो आगे समझेंगे। सब मिला के यही करना है कि छोटे छोटे से बड़ा वाला बनाना है। अरे क्लियर है। अब इस चैप्टर में मैं आपके लिए पता है क्या कर सकता हूँ, मैं आज तक जितने पैटर्न बने वो आपको दिखा सकता हूँ। इसलिए आप एक बार शुरुआती प्रश्नों से इस चैप्टर को जज मत करिएगा, मैं इस चैप्टर को वहां तक ले जाऊंगा जहां तक ये आज तक गए हैं, ठीक है। तो बस आज लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एक हो गया, क्वेश्चन नंबर दो ट्राई करिए। अब मैं थोड़ा सा हिंट करूं। अब बात है ये बाएं से दाएं सोचे या ऊपर से नीचे सोचे, तो आप बहुत आराम से सोच पा रहे होंगे सर छोटा छोटा बड़ा कॉम्बिनेशन ऊपर से नीचे है, it means ऊपर से नीचे सोचेंगे। सोचिए एक बार। अब आ, आप आराम से ये कह सकते हैं पंद्रह सोलह से बासठ बनाने का प्रयास करें, तो पंद्रह सोलह का गुणा करूंगा बहुत आगे चला जाऊंगा, जबकि बासठ ही बनाना है। लेकिन अगर मैं पंद्रह सोलह को जोड़ूं तो हो जाएगा इकतीस, और इकतीस से बासठ बनाना बड़ा ही आसान है, गुणे दो कर दूं। अगर ये बात सच में सही है तो तीस और छब्बीस बावन, और बावन गुणे दो एक सौ बारह, बिल्कुल बिल्कुल एकदम सही है मामला। तो बस इसको जोड़ लेते हैं, तैंतीस और उन्नीस हो जाएगा बावन, और बावन का दो गुना कर दूंगा एक सौ चार, एक सौ चार, एक सौ चार, खत्म। अरे क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो समझ में आ रहा है ना, बस एक दो तीन पहले मैं करूंगा, उसके बाद आप करिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ थोड़ा सा और आप कुछ नया सीखेंगे। वैसे एक बार आप ट्राई कर लीजिए, फिर मैं बताता हूँ यहाँ क्या नया सीखने वाले हैं। ट्राई करिए एक बार।
आइए यहां पे कुछ नया सीखेंगे, उसके बाद सारे क्वेश्चन मैं पहले आप करेंगे फिर मैं करूंगा, है ना। अब मुझे ये तो समझ में आ रहा है सर बाएं से दाएं सोचिए, क्योंकि छोटा छोटा बड़ा कॉम्बिनेशन। अब बात है बारह सात का गुणा करूं या बारह सात को जोड़ूं, तो मुझे समझ में आ रहा है अगर मैं बारह सात का गुणा करूं तो इसके करीब जा सकता हूं। तो बारह सत्ते चौरासी और चौरासी से सत्तर बनाने के लिए चौदह घटा दिया, ठीक है। बारह सत्ते चौरासी और सत्तर बनाने के लिए चौदह घटा दिया। अगर सच में यही लॉजिक है तो पंद्रह छक्का नब्बे और नब्बे से अठहत्तर बनाने के लिए बारह घटा दिया। ये तो पूरा गड़बड़ ही हो गया, मामला ही फेल हो गया। क्योंकि अभी तक हमने क्या जाना था, जो लॉजिक यहां लगाइए सेम लॉजिक यहां होना चाहिए और कंफर्मेशन के बाद वही लॉजिक लगा देंगे। लेकिन यहां तो पूरा वक्त जज्बात सब बदल गया। यहां गुणा करने के बाद चौदह घटा रहा है, जबकि यहां गुणा करने के बाद बारह घटा दिया। जबकि नियम ये कहता है अगर यहां चौदह तो यहां भी चौदह, लेकिन यहां चौदह यहां तो बारह। अच्छा, कुछ विद्यार्थी श्रृंखला लगा देते हैं, श्रृंखला लगाने का मतलब यहां चौदह घटाए तो यहां बारह घटाए तो यहां दस घटा देते हैं। अरे मेरे विद्यार्थी, श्रृंखला नहीं पढ़ रहे हैं आप कि आप चैनल ही बना दिए, सीरीज ही बना दिए। अरे आप missing number पढ़ रहे हैं और missing number में जो लॉजिक यहाँ लगेगा वही लॉजिक यहाँ लगेगा और वही लॉजिक यहाँ लगेगा। तो श्रृंखला मत बनाइएगा कि चौदह घटाया बारह घटाया लाओ दस घटा देते हैं, ऐसी गलती ना करें। जो लॉजिक यहाँ वही लॉजिक यहाँ वही लॉजिक यहाँ। अब बात यह है, मेरी बात को ध्यान से सुनिए और समझने का प्रयास करिए। पहले तो मैं ये सोचा यहाँ चौदह आया तो यहाँ भी चौदह ही आया होता, या यहाँ बारह आया तो यहाँ भी बारह आया होता, लेकिन यहाँ अलग यहाँ अलग लग रहा है, मामला फेल है, लग रहा है मामला फेल है। नहीं नहीं मेरे प्यारे विद्यार्थी, मामला फेल नहीं है। अब सुनिए मेरी बात, जब भी ऐसा केस हो जाए अलग अलग आने लगे तो फिर आपको सोचना है कि ये चौदह ही क्यों आया, चौदह ही क्यों आया और यहाँ बारह ही क्यों आया। कभी कभी ये जो आता है इन संख्याओं से कनेक्ट होता है, जो आता है इन संख्याओं से कनेक्ट होता है, तो कहीं ऐसा तो नहीं इस चौदह के पीछे का रीजन इस सात का डबल है। अगर सच में ये बात सही है तो हाँ छह का डबल ही बारह लिया है। ओ हो हो, ये लॉजिक था, मतलब गुणा करने के बाद आखिरी वाले का डबल घटा रहे। हो गया ना कंफर्मेशन, जैसा लॉजिक यहां वैसा ही लॉजिक यहां, आखिरी वाले का डबल आखिरी वाले का डबल। तो अब मैं समझ चुका हूं, यहां पे मैं गुणा करूंगा और घटाऊंगा इस नौ का डबल अट्ठारह और निन्यानवे में से अट्ठारह जाएगा इक्यासी, खत्म। अरे क्लियर है? तो ये मैंने आपको सिखाने का प्रयास किया। हर बार ऐसा नहीं होगा कि जोड़ गुना दो जोड़ गुना दो, हर बार ऐसा नहीं होगा कि माइनस तीन माइनस तीन माइनस तीन। कभी कभी क्या होगा अलग अलग आएगा लेकिन वो कनेक्ट होता होगा और एक लॉजिकल पैटर्न देता होगा। अरे ठीक है, चलिए आप निश्चिंत रहिए, आज लास्ट तक क्लास कर लीजिए, सारे वेराइटीज मैं आपको अपडेट कर दूंगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर चार से पहले आप फिर मैं, चलिए लगाइए इसे।
वीडियो को रोक के ट्राई किया करिए, जरूर ट्राई किया करिए। ये तो श्योर है कि सर बाएं से दाएं सोचना है। अब छह बारह से अठहत्तर बनाना है तो गुणा करके आसान हो जाएगा। बारह छक्का बहत्तर और बहत्तर में छह जोड़ेंगे अठहत्तर। अच्छा, अगर ये कंफर्मेशन करें पंद्रह छक्का नब्बे और नब्बे नौ निन्यानवे, ये तो मामला ही गड़बड़ हो गया, ये तो मामला ही गड़बड़ हो गया। यहाँ छः तो यहाँ नौ कैसे भाई, यहाँ छः तो यहाँ छः ही आता, या यहाँ नौ तो वहाँ नौ ही आता। तो मैं बताया हूँ, अभी अभी बताया कि अभी कभी ये छः इन संख्याओं से कनेक्ट होता है, कभी कभी इन नौ इनसे कनेक्ट होता है। अब मेरे दिमाग में आ रहा है कहीं ऐसा तो नहीं ये वाला छः यही वाला छः है। अगर ये बात सही है तो फिर यहाँ नौ नहीं होना चाहिए तो यहाँ भी छः होना चाहिए था, और ये छः कैसे आ सकता है? तो आपका जवाब होना चाहिए सर इनका अंतर भी छः होता है, बारह छः का अंतर भी छः होता है, कहीं ऐसा तो नहीं इनका अंतर ले रहा है। अगर सच में ये बात सही है तो पंद्रह और छः का अंतर नौ होता है और वही नौ लिया है। ओ हो हो, ये मामला है, मतलब गुना करने के बाद उनका अंतर जोड़ रहा है। तो अगर ऐसी बात है तो यहाँ गुना करूंगा और इनका अंतर दस जोड़ूंगा मैं, तो तेरह तिया उनतालीस, उनतालीस दस उनचास, खत्म। हाँ, एक विद्यार्थी के दिमाग में आता है सर मेरा ये exam है। पहली बात ये सुनिए, मैं ये जो क्लास ले रहा हूँ या मैंने प्लेलिस्ट में जितने भी चैप्टर पढ़ा रखे हैं ये मान के पढ़ा रखा हूँ कि आप दुनिया का कोई exam दीजिए। बाकी अगर आपको आ, कोई भी चैप्टर कवर करना है तो आप प्लेलिस्ट से कवर कर लीजिए। बाकी आपको किसका प्रैक्टिस सेट ज्वाइन करना है वो मुझे बताइए, मैं उसका प्रैक्टिस सेट आपके लिए लेके आऊँगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्राई करिए, करिए ट्राई से। हाँ, अभी मान लीजिए तीन बाई चार का मैट्रिक्स आ गया, क्या फर्क पड़ता है तीन बाई चार का आ जाए, चार बाई पांच का आ जाए, वही टारगेट है। छोटे छोटे से बड़ा नंबर बनाने का प्रयास करिए, संभावना रहता है छोटे छोटे वालों से बड़ा वाला ही बने। ट्राई करिए अभी। ये तो समझ में आ गया होगा कि सर संभावना है ऊपर से नीचे का, क्योंकि छोटा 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 और ये बड़ा। अब बात है ये कैसे मैं बनाऊं बीस, अगर मैं जोड़ूं तो दो तीन पाँच छः ग्यारह पीछे रह जा रहा हूं, अगर गुणा करूं तो दो तीन छः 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 छत्तीस आगे निकल जा रहा हूं। लेकिन मैं अगर केवल इनका गुणा करूं तो छह त्रिक का अट्ठारह और बीस के लिए इसी दो को जोड़ दूं, मामला सेट है। अगर सही ये बात है तो छह सत्ते बयालीस और यही वाला चार जोड़ दूं छियालीस, बस बस कंफर्म हो गया। तो बस आठ पंजे चालीस और चालीस में तीन जोड़ देंगे तिरालीस, खत्म। जो नए विद्यार्थी है जो जिंदगी में पहली बार REASONING पढ़ रहे हैं और जिंदगी में पहली बार missing number पढ़ रहे हैं, आज के क्लास में मैं जितना भी क्वेश्चन कराऊं इन सारे प्रश्नों को घर पे फिर से एक बार आपको लगाना है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्राई करिए, देखिए ये तो क्लियर है कि सर छोटा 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 बड़ा कॉम्बिनेशन इधर ही है, ऊपर से नीचे ही है। अब आइए ऊपर से नीचे सोचते हैं और ये सोचते हैं कि 18 12 3 से 72 कैसे बने, 18 12 3 से 72 कैसे बने। अच्छा, मुझे ये समझ में आ रहा है कि 12 छक्का 72 होता है, मुझे ये समझ में आ रहा है 12 छक्का 72 होता है, लेकिन बात है ये 6 लाऊं कहाँ से, और 2 नंबर भी अभी छूट रहे हैं। ये समझ में आ रहा है 12 छक्का 72 होता है, लेकिन बात है ये 6 मैं कहाँ से ले आऊँ, अभी 2 नंबर 18 और 3 छूट रहा है। हाँ, ऐसा भी तो हो सकता है कि 18 को 3 से भाग कर दो और जो मिल रहा है 6 वो यही वाला 6 हो, ये बात हो सकता है। अब मैं समझ में आ रहा है कि इस 18 को 3 से भाग कर दूं हो जाएगा 6 और उस 6 का 12 में गुणा कर दूं हो जाएगा 72। अगर सच में ये बात सही है तो इस 32 को 4 से भाग कर दूं तो हो जाएगा 8 और ये 16 गुणे 8 128। एकदम मामला फिट है, एकदम मामला फिट है। अब बात है कौन सा नम-, नंबर विकल्प से ऐसा उठाएं कि यहाँ पे मामला सेट हो जाए। हमें लगता है आ, कौन सा उठाया जाए, 14 अठे एक सौ बारह। अब 24 को 8 बनाने के लिए मुझे लगता है 3 लेना पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पे 3 लूँ तो 3 से 24 को भाग करूँगा कितना हो जाएगा, 8 बार, और फिर ये चौदह बटे एक सौ बारह, बस ठीक है, तीन, तीन से सेट हो जाएगा मामला। अरे क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो कभी भी तीन बाई चार हो या चार बाई तीन हो कोई दिक्कत नहीं है, छोटे छोटे से बड़ा वाला आपको बनाना है। चलिए, अरे क्लियर है ना, पहले वाले को तीसरे वाले से भाग कर रहे हैं, जो मिल रहा है उसका बीच वाले से गुणा कर रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ 3 ले लिया तो 24 को 3 से भाग करेंगे 8 और 14 में 8 से गुणा करेंगे 14 अठे एक सौ बारह, यानी 3 से संतुष्ट हो रहा है, खत्म। कोई छूट गया क्या? क्वेश्चन नंबर 6, हाँ ठीक है, इसे ट्राई करिए एक बार। ये तो क्लियर है, बाएं से दाएं सोचना है। अब बात है 6 3 8 से 20 कैसे बनाऊं, गुणा करूंगा तो बहुत आगे जाऊंगा, तो 6 3 9 9 8 17, और 20 के लिए मुझे 3 और लगेगा, ठीक है। यहां तो नहीं, यहां कंफर्मेशन करता हूं, 11 4 15 और 15 7 22, 26 के लिए 4 और लगेगा। फिर वही बात, यहां 3 लिया, यहां 4 ले लिया, जबकि यहां 3 तो यहां भी 3, या यहां 4 तो यहां 4। तो अब सोचना है 3 ही क्यों लिया, 3 ही क्यों लिया, कहीं ऐसा तो नहीं बीच वाला नंबर ले रहा है। अगर ये बात सही है तो यहाँ कंफर्मेशन करिए, हाँ बीच वाला ही 4 लिया है। ओहो हो, समझ गया, जोड़ के बीच वाला और जोड़ रहे, जोड़ ले रहा है, तो 9 5 14 1 15, और फिर यही वाला बीच वाला 5 ले लेगा, तो 9 5 14 1 15 और 15 5 20, खत्म।
कुल मिला के यही टारगेट रखिए, छोटे छोटे से बड़ा बनाइए। और तीन ही क्यों लिया, चार ही क्यों लिया, ये भी सोचिए, आंसर आ जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्राई करिए। अच्छा देखिए, अब इसमें धर्म संकट ये है कि अगर मैं इधर से सोचूं तो हो सकता है छः और सात से बारह बना हो, और इधर से अगर मैं सोचूं तो ये हो सकता है छः नौ ग्यारह से तेरह बना हो। तो ये आपकी किस्मत पे डिपेंड करता है या थोड़ा सा प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है। अगर मान लीजिए मैं ऊपर से नीचे सोचूं तो नौ छः पंद्रह ग्यारह छब्बीस, नौ छः पंद्रह ग्यारह छब्बीस, और छब्बीस को तेरह बनाना आसान है डिवाइड बाई दो करके, इनको जोड़ा छब्बीस डिवाइड बाई दो तेरह। अगर ये बात सच में सही है तो ग्यारह सात अट्ठारह दो बीस, और बीस को दस बनाना बड़ा ही आसान है दो से भाग करके। मतलब इसमें ज़्यादा लोचा नहीं है, यहाँ भी दो से ही भाग कर रहा है, यहाँ भी दो से ही भाग कर रहा है। तो बस यहाँ वही काम कर दीजिए, बारह सात चार सोलह, सोलह छः बाईस, और बाईस डिवाइड बाई दो कर दीजिए, ग्यारह खत्म। अरे क्लियर है? ठीक है, धैर्य बना के रखिए, मैं सारे सारे वैरायटी आपको करा दूंगा, सारे वैरायटी करा दूंगा। चलिए इसे ट्राई करिए, इसे एक और कर दिए, बस हो गया। आइए ट्राई करते हैं। ट्राई किया आपने? ट्राई किया करिए, कुछ सोचा करिए, बाकी देखा जाएगा। चलिए अब बात है पाँच नौ छः से उनतालीस बनाना है। अगर मैं इन सबको जोड़ लूँ तो नौ पाँच चौदह छः बीस, और बीस से उनतालीस बनाओ तो बीस दूना चालीस से एक कम उनतालीस। अगर ये बात सही है तो ग्यारह तीन चौदह सात इक्कीस दूना बयालीस, नहीं ये नहीं लग रहा है, तो जोड़ने पे नहीं, और कैसे बना सकता हूँ? हाँ एक तो समझ में आ रहा है पाँच छक्का तीस और तीस नौ उनतालीस, लेकिन कंफर्मेशन करूँ तो सात तरीका इक्कीस, इक्कीस ग्यारह बत्तीस नहीं है। और कोई तरीका? हाँ एक तरीका ये समझ में आ रहा है कि अगर मैं पाँच गुणे नौ करूँ तो पैंतालीस, उनतालीस के करीब जाऊँगा, तो पाँच नौ पैंतालीस, उनतालीस के करीब जाऊँगा, तो पाँच नौ पैंतालीस के बाद अगर यही वाला छः कम कर दूँ तो हो जाएगा पूरा सटीक उनतालीस। अगर ये बात सही है तो ग्यारह तिया तैंतीस और तैंतीस में से यही सात कम कर दो छब्बीस, बस मामला सेट है। तो आठ पंजे चालीस और चालीस में से यही चार कम कर दो छत्तीस, खत्म। अरे क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्राई करिए। हाँ अब थोड़ा सा, अब थोड़ा सा अभी देखिए, अभी मैं आपको ये लेवल कराया, अब यहाँ से थोड़ा सा लेवल ऊपर जाएगा, फिर और ऊपर और ऊपर और ऊपर, लास्ट तक पूरा खत्म। अब इसमें देखिए कुछ नया सीखेंगे, आइए ट्राई करिए एक बार। चलिए मैं बताता हूँ। अब बात यह है कि ये तो क्लियर है, बाएं से दाएं सोचना है और ये सात और दो से इक्यावन बनाना है। तो अगर आप सोचिए, अगर आप सात और दो जोड़ेंगे तो नौ होगा, इक्यावन से काफ़ी दूर हो जाएंगे। अगर आप गुणा करेंगे तो सात दूना चौदह और अभी भी आप इक्यावन से दूर हैं। या जबरदस्ती आप लगा ही दिए लॉजिक कि सात दूना चौदह और फिर चौदह चौका छप्पन से पाँच कम। अगर आप जबरदस्ती लगा दिए कि सर सात दूना चौदह और चौदह का कर दूँ चार गुना हो जाएगा छप्पन और छप्पन से पाँच कम इक्यावन, तो कंफर्मेशन करने जाएंगे तो फिर वही कंफर्मेशन करेंगे तो छः चौका चौबीस और फिर गुने चार करेंगे तो चौबीस चौका हो जाएगा छियानवे और छियानवे से पाँच कम करेंगे तो इक्यानवे, जबकि यहाँ चालीस है। यानी यहाँ पे मैं ये समझ चुका हूँ, मैं यहाँ पे समझ चुका हूँ, क्या समझ चुका हूँ कि सात दो से न तो जोड़ के नहीं गुणा करके इक्यावन बनाया जा सकता है। तो अब एक बात बताइए, आपके पास हथियार था जोड़ घटाना गुणा भाग वर्ग घन, तो जोड़ घटाना या गुणा भाग से तो बन नहीं रहा है, तो अभी वर्ग घन भी तो बच रहा है, वर्ग घन भी तो बच रहा है। अब वर्ग घन से ट्राई कर लेते हैं। एक अनुभव अनुभव वाली बात है, सही बता रहा हूँ, एक अनुभव के बाद आप सीधे समझ जाएंगे सर इक्यावन बनाना है तो इसके वर्ग करिए, वर्ग के ये करीब है, सात के वर्ग उनचास के ये करीब है इक्यावन, वर्ग वाला ही ट्राई मारिए। लेकिन मैं ये मानता हूँ कि विद्यार्थी अभी कुछ नहीं जानता, इसलिए मैं बिल्कुल जीरो से बनाता हूँ। तो सात दो का जोड़ के या गुणा करके या मैं भाग करके नहीं बना पा रहा हूँ। अब बात है सात दो से इक्यावन कैसे बनाऊँ। हाँ ये समझ में आ रहा है, इसका वर्ग करूँ तो इसके करीब जाऊंगा, तो सात का वर्ग उनचास और उनचास में यही दो जोड़ दो इक्यावन। अगर सच में ये बात सही है तो छः का वर्ग छत्तीस और छत्तीस में यही चार दो दो चालीस, तो बस हो गया। पाँच का वर्ग पच्चीस और पच्चीस को अट्ठाईस बनाने के लिए यहाँ तीन चाहिए, खत्म। तो पहले मैंने आपको जोड़ घटाना गुणा भाग वाले कराए, अब मैं आपको वर्ग वाले करा रहा हूँ, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, इसे ट्राई करिए। अब मेरी बात सुनिए ध्यान से, आपने वीडियो रोक के ट्राई किया होगा, ये तो क्लियर है, बाएं से दाएं जाना है और तीन सात से तीन सौ सत्तर बनाना है। आप इतने समझदार हैं कि सात त्रिक का इक्कीस या सात तीन दस करके इतना दूर तीन सौ सत्तर नहीं जा पाएंगे, लेकिन अगर आज वाली क्लास आप अटेंड कर लेंगे ना तो आपको बहुत आराम से समझ पाएंगे। सर अगर आप इसका घन करोगे ना, घन, अगर आप इसका घन करोगे तो कहीं ना कहीं इसके करीब पहुंच जाओगे। तो फिर सात और तीन को जोड़ घटा के गुणा भाग करके तो इतने करीब नहीं जा पाओगे, लेकिन सात का घन करोगे तो आप इसके करीब पहुंच जाओगे। तो सात का घन करूंगा तो तीन सौ तिरालीस हो जाएगा और तीन सौ सत्तर के लिए सत्ताईस की कमी और रह जाएगी और उस सत्ताईस के लिए इसका भी घन कर देते हैं। अगर सच में ये बात सही है तो छः का घन हो गया दो सौ सोलह और दो सौ चौबीस के लिए आठ की कमी है तो इसका घन कर देते हैं। अब मैं ये समझ चुका हूं घन घन करके जोड़ रहा है, तो अब बात ये सात सौ तीस है तो एक का घन तो एक हो गया, तो 730 बनाने के लिए सात सौ उनतीस और चाहिए, और सात सौ उनतीस हमें लगता है नौ का घन होता है, तो यहाँ नौ ले लूँ तो नौ का घन हो जाएगा सात सौ उनतीस और एक का घन एक, और सात सौ उनतीस और एक सात सौ तीस। सही बात है। आज वाली क्लास के बाद ना ऐसे ब्लॉकेज खुल जाएगा आपका, तुरंत समझ जाएंगे ये इसके घन के करीब है, सर डायरेक्ट घन मारो, जोड़ घटाना गुणा भाग छोड़ो। लेकिन वो चीज़ें प्रैक्टिस से आती हैं। जब आपके टीचर ने आपको सब पैटर्न कराया होता है तो एक नज़र में समझ जाते हैं सर यही करो, ये दो सौ सोलह के करीब जा रहा है, डायरेक्ट घन मारो, आंसर लाओ, बेवजह जोड़ घटाना गुणा भाग में टाइम वेस्ट ना करो। फिर भी मैंने जानबूझ के टाइम वेस्ट किया ताकि आप समझ पाएँ, ऐसे विद्यार्थी सोचते हैं। चलिए करिए इसे। अब ध्यान से देखिए, ये तो क्लियर है, बाएं से दाएं सोचना है। अब मुझे ये समझ में आ रहा है, क्या समझ में आ रहा है कि छः पाँच के जोड़ से या गुणा से तो इतना बड़ा दो सौ इकतालीस नहीं बनेगा, लेकिन अगर मैं छः का घन करूं तो मैं दो सौ इकतालीस के करीब जा सकता हूं। कितना करीब जा सकता हूं? तो छः का घन हो जाएगा दो सौ सोलह, और दो सौ इकतालीस का मतलब पच्चीस और चाहिए होगा, और पच्चीस और चाहिए होगा तो इस पाँच का वर्ग कर देते हैं। अगर सच में ये बात सही है तो तीन का घन करेंगे सत्ताईस, तिरालीस के लिए सोलह और चाहिए होगा, इसका वर्ग कर देते हैं। मैं समझ चुका हूं घन और वर्ग कॉम्बिनेशन चल रहा है, तो दो का घन आठ और ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, एक सौ उनतीस। आ रहा है समझ में? बहुत बढ़िया। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्राई करिए। हाँ इसे देखिए मजा आ जाएगा, करिए इसे, देखिए इसे, ये तो क्लियर है, ऊपर से नीचे सोचना है, ठीक है। अब बात है पाँच छः सात के जोड़ से या गुणा से मैं इसके करीब पहुंचूं, उससे बेहतरीन मुझे ये समझ में आ रहा है कि मैं सात के घन से इसके करीब जा सकता हूं। अगर मैं सात का घन करूं तो इसके करीब जा सकता हूं। अब बात है कितना करीब जा सकते हैं, सर तीन सौ चौरासी है और सात का घन करेंगे तो आप तीन सौ तिरालीस बनाएंगे, और तीन सौ चौरासी के लिए चार से तीन गया एक, आठ से चार गया चार, मतलब आप घन करेंगे तो तीन सौ तिरालीस हो जाएगा और तीन सौ चौरासी के लिए इकतालीस और लगेगा, और इकतालीस और लगेगा, और हमारे पास छः और पाँच अवेलेबल है। अब आता है छः और पाँच से इकतालीस कैसे बनाऊँ, तो सर छः का वर्ग कर दीजिए छत्तीस और ये पाँच सीधा सीधा रहने दीजिए इकतालीस। अगर ये बात सच में सही है तो छः का घन दो सौ सोलह और ये पाँच का वर्ग पच्चीस, दो सौ सोलह और पच्चीस हो गया दो सौ इकतालीस, और ये चार दो सौ पैंतालीस, बस मामला फिट है। तो बस यहाँ कर दो पाँच का घन, यहाँ चार का वर्ग, और ये ऐसे ही एक सौ पच्चीस और सोलह, एक सौ इकतालीस और तीन, एक सौ चौवालीस, खत्म।
अरे क्लियर है? तो ऐसे आता है, ऐसे अनुभव से आता है कि इसके घन से मैं करीब जा सकता हूं, तो बेवजह जोड़ घटाना गुणा भाग में टाइम वेस्ट ना करूं मैं। अरे क्लियर है? आपको पता भी नहीं चलेगा आप कब इतने एक्सपर्ट हो गए। पहले जोड़ घटाना गुणा भाग में एक्सपर्ट बनाया और आपको ये समझाया यही क्यों आया। अब मैं आपको समझा रहा हूं वर्ग घन कैसे सोचते हैं। धैर्य रखिए, सब सोचने पे मजबूर कर देंगे, ठीक है। चलिए इसे ट्राई करिए एक बार। हाँ, अब यहां भी कुछ नया सीखेंगे, अब थोड़ा सा लेवल और ऊपर ले चलेंगे। ट्राई करिए एक बार। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए और आज से इस बात को दिमाग में अच्छे से रख लीजिएगा। जब भी आ, ए, ये तो समझ में आ रहा होगा, चलिए तेईस अट्ठारह इकतालीस तैंतीस अड़तीस ठीक है, ये समझ में आ रहा होगा, ये पच्चीस चौंसठ इक्यासी ये वर्ग नंबर है, ये तो समझ में आ रहा होगा। तो कभी भी अगर आपका वर्ग नंबर दिखे, कभी भी वर्ग नंबर दिखे, तो जैसे ही पच्चीस दिखे दिमाग में तुरंत पांच भी आना चाहिए, तुरंत पांच आना चाहिए। यानी आप बिल्कुल मंद बुद्धि हो रखे हैं, पच्चीस है तो बस पच्चीस ही दिख रहा है, नहीं, कभी भी पच्चीस है तो उसका बेस नंबर दिमाग में पांच भी होना चाहिए। और जैसे ही आप ये पांच देखेंगे तुरंत समझ जाएंगे तेईस पांच से कम अट्ठारह। तो ऐसे ही मैं कह रहा हूं चौंसठ देखिए तुरंत दिमाग में आठ आना चाहिए, और दिमाग में जैसे ही आठ आएगा आप तुरंत समझ जाएंगे इकतालीस से आठ कम तैंतीस। तो ये मैं कहना चाह रहा हूं, कभी भी वर्ग नंबर दिखे तो उसी समय, उसी समय दिमाग में उसका बेस नंबर भी आना चाहिए। ये नहीं आपको बस पच्चीस ही दिख रहा है, पच्चीस दिख रहा है लेकिन मेरे दिमाग में पांच भी है, और अगर ये इसका बेस नंबर पांच है तो तेईस में से पांच गया अट्ठारह, चौंसठ है तो इसका बेस नंबर आठ है तो इकतालीस में से आठ गया तैंतीस। अब मैं समझ चुका हूं इक्यासी का बेस नंबर नौ है तो अड़तीस में से नौ गया उनतीस खत्म। तो कभी भी वर्ग घन नंबर दिखे तो उसका बेस नंबर दिमाग में तुरंत आना चाहिए। अरे क्लियर है? वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करिए। अगर आप मुझे गुरु दक्षिणा के रूप में वीडियो को लाइक करेंगे, अपने मित्रों के साथ शेयर करेंगे, तो आप जो कहेंगे वो मैं आपके लिए अवेलेबल कराऊंगा। आप जिसका प्रैक्टिस सेट बोलेंगे मैं लाइव प्रैक्टिस सेट लेके आऊँगा। आप जिस कोर्स का डिमांड करेंगे मैं उस कोर्स को प्रोवाइड कराऊंगा और फ्री में प्रोवाइड कराऊंगा। लेकिन सबसे पहले गुरु दक्षिणा के रूप में आपको इस वीडियो को शेयर करना है, अपने मित्र यार को बताना है कि एक बार प्लेलिस्ट में जाके देख तो लो, कोई भी चैप्टर देख लो आप और किसी वीडियो से कंपेयर कर लो, सबसे बेहतर कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड कराया हूं। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और फिर अगले क्वेश्चन का आंसर करिए। चलिए करिए इसे, ठीक है। अभी देखिए सारे वर्ग नंबर हैं। अब जैसे ये वर्ग नंबर है तो इसको देख के मेरे दिमाग में पाँच आया और इसको देख के सात आया और इसको देख के बारह आया, और जैसे ही ये आया तुरंत मैं समझ गया सात पाँच बारह खत्म।
ये देखते ही दिमाग में छः आया, ये देखते ही आठ आया और ये देखते ही चौदह आया, मैं समझ गया छः आठ चौदह खत्म। तो अगर यही बात है तो ये ग्यारह और ये पंद्रह, तो ग्यारह पंद्रह हो गया कितना, छब्बीस। तो यहाँ छब्बीस वाला चाहिए स्क्वायर नंबर, क्योंकि छः आठ चौदह सात पाँच बारह, तो ग्यारह पंद्रह छब्बीस, और छब्बीस का स्क्वायर वाला नंबर चाहिए जो कि छः सौ छिहत्तर होता है, खत्म। अरे क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्राई करिए, करिए ट्राई। ये तो हमें लग रहा है बच्चों वाला क्वेश्चन आ गया। उनचास को देखते ही दिमाग में सात आया होगा और ये तीन तीन छः एक सात बना रहे। चौंसठ को देखते ही दिमाग में आठ आया होगा, ये चार तीन सात एक आठ बना रहे। एक सौ उनहत्तर को देखते ही दिमाग में तेरह आया है तो ये तेरह बनाएगा, कैसे बनाएगा, चार दो छः सात और लगेगा तो तेरह, खत्म। या ऐसा कह लीजिए इनको जोड़ के घन कर रहा है, तीन तीन छः एक सात, नहीं सॉरी वर्ग कर रहा है, तीन तीन छः एक सात का वर्ग, चार तीन सात एक आठ का वर्ग, तो ये तेरह का वर्ग है तो तेरह बनाने के लिए सात चार ग्यारह दो तेरह, तेरह का वर्ग खत्म। अरे क्लियर है? ठीक है। अच्छा एक बात और है, मैं अभी ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, इन केस अगर मान लेते हैं मैं जोड़ने घटाने गुणा भाग में कहीं गलती कर दूँ या मेरे बोलने में कोई गलती हो जाए तो उसको इग्नोर करिएगा, क्योंकि ये रिकॉर्डेड क्लास है तो मेरी कमी मुझे कोई बताने वाला नहीं है, हो जाती है गुणा भाग में कभी कभी गलतियाँ हो जाती हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्राई करिए। हाँ इसे ट्राई करिए एक बार। चलिए अब यहाँ मैं आपको एक कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त, एकदम रेडी हो जाइए सीखने के लिए। ये तो समझ में आ रहा है बाएं से दाएं सोचना है, ठीक है। अब बात है चौदह दस से अड़तीस बनाना है, तो गुणा को करेंगे बहुत आगे निकल जाएंगे, लेकिन जोड़े तो चौदह दस हो जाएगा चौबीस, और चौबीस से अड़तीस बनाने के लिए चौदह और लगेगा, ठीक है। तो वैसे ही जोड़ के बनाओ तो पंद्रह और बीस हो जाएगा पैंतीस, और पैंतीस से पचास बनाने के लिए पंद्रह और लगेगा, सही है। तो अब बात है यहाँ चौदह आया, यहाँ पंद्रह है, तो यहाँ सोलह मत ला दीजिएगा, श्रृंखला थोड़ी पढ़ रहे हैं। अब आपको ये सोचना है चौदह ही क्यों आया, पंद्रह ही क्यों आया, तो मैं ये कह सकता हूँ सर ये चौदह ही इसलिए आया, क्या पता ये शुरू वाला चौदह हो। अगर ये बात सही है तो यहाँ पंद्रह ही क्यों आया, बिल्कुल सर शुरू वाला ही पंद्रह आ रहा है। तो अब मैं समझ गया हूँ ये सोलह दस हो जाएगा छियालीस, और छियालीस में यही वाला सोलह जोड़ देंगे बासठ, खत्म। एक तो तरीका ये हुआ, अच्छे से सोचिए, मैं दूसरा तरीका भी बताने जा रहा हूँ और वहीं से नए कॉन्सेप्ट की शुरुआत होगी। चौदह दस चौबीस, चौदह और लगेंगे अड़तीस, ठीक है, पंद्रह दस पैंतीस, पंद्रह और लगेंगे पचास, तो चौदह ही क्यों आया, शायद पहला नंबर, कंफर्मेशन करते हैं पंद्रह ही क्यों आया, हाँ पहला ही नंबर, तो बस मैं समझ चुका हूँ छियालीस और छियालीस में पहला नंबर सोलह जोड़ देंगे बासठ, खत्म। अरे क्लियर है। अब एक बात और सुनिए, इसको मैं एक तरीके से और कर सकता था।
एक तरीके से और कर सकता था और थोड़ा सा समय बचा सकता था कि चौदह दस से अड़तीस बनाना है तो क्यों ना इसका दो गुना कर लो, चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस दस अड़तीस। अगर ये बात सही है तो इसका भी दो गुना करके देखता हूँ, पंद्रह दूना तीस और तीस बीस पचास। हाँ मामला सेट है, मामला सेट है। तो यहाँ भी लाइए गुना कर देते हैं, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस तीस बासठ। क्या समझ में आया? क्या क्या सिखाना चाह रहा था मैं? पता है मैं क्या सिखाना चाह रहा था? मैं ये सिखाना चाह रहा था कि हमेशा यही मत सोचिएगा कि चौदह दस से ही अड़तीस बनाऊंगा, नहीं, आप बाहर से भी कोई नंबर, बाहर से भी कोई नंबर ला सकते हैं, जोड़ घटाना गुणा भाग कर सकते हैं। मतलब आपको पूरी आज़ादी है, जो मन करे वो सोच सकते हैं। मतलब हमेशा कसम खा के मत रखिएगा कि चौदह दस से ही अड़तीस बनाएंगे। अगर आपको कभी ऐसा लगे, जो कि अगले क्वेश्चन में लगेगा कि नहीं मैं तो इनसे ये नहीं बना पा रहा हूँ, तो नहीं बना पा रहे तो बाहर से भी कुछ लाइए, बाहर से भी कुछ लाइए, कोई तिकड़म लगाइए और ये बनाइए। तो अभी इसी क्वेश्चन में मुझे ये समझ में आया कि लाओ दो गुना कर देते हैं, इसका अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस दस अड़तीस, पंद्रह दूना तीस, तीस बीस पचास, तो सोलह दूना बत्तीस, तीस बासठ। तो कुल मिला के बाहर से भी कुछ ला सकते हैं, ये मैं कहना चाह रहा हूँ, बाहर से भी कुछ ला सकते हैं। ठीक है, चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर अभी देखिए अगला क्वेश्चन जबरदस्त तरीके से मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। ठीक है, आप इस बात को नोट कर लें, जरूरत पड़े तो बाहर से भी कोई संख्या लाकर जोड़ घटाना गुणा भाग इत्यादि कर सकते हैं। अब चलिए बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन देने जा रहे हैं, ट्राई करिए इसे, करिए, पूछा हुआ क्वेश्चन है, पूछा हुआ क्वेश्चन करिए ट्राई से। आइए देखिए, ये तो क्लियर है कि बाएं से दाएं सोचना है, ये फालतू में नहीं बताया पीछे, उसका यूज है। देखिए कैसे, ये तो क्लियर है कि बाएं से दाएं सोचना है। अब बात अगर मैं सड़सठ और पच्चीस से एक सौ एक बनाना चाहूँ तो गुणा तो नहीं करूंगा, वर्ग घन भी नहीं करूंगा, बहुत आगे मामला जाएगा। अगर मैं जोड़ता हूं तो सड़सठ में अगर पच्चीस जोड़ता हूं तो बानवे हो जाएगा, सही बात है ना। सड़सठ में पहले मैं पाँच जोड़ूं तो बहत्तर बीस बानवे, और बानवे से एक सौ एक के लिए हमें लगता है नौ जोड़ना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ पचपन और अगर मैं सत्रह जोड़ता हूँ तो बहत्तर, और बहत्तर से संतानवे के लिए पच्चीस जोड़ना पड़ेगा। यहाँ नौ जोड़ना पड़ रहा है, यहाँ पच्चीस जोड़ना पड़ रहा है। अच्छा, ये नौ भी इन संख्याओं से कनेक्ट नहीं होगा, ये पच्चीस भी नहीं कनेक्ट होगा। मतलब कुल मिला के मैं ये समझ चुका हूँ कि मैं ये समझ चुका हूँ कि भैया ये सीधा सीधा जोड़ के मैं ये सेट नहीं कर पाऊंगा, या ज़बरदस्ती किसी तरीके से इसको सेट कर दिया तो कंफर्मेशन करने जाऊंगा तो वही लॉजिक यहाँ नहीं सेट हो पाएगा। तो अब क्या करूँ, अब क्या करूँ, टाइम वेस्ट करूँ? नहीं, टाइम वेस्ट ना करूँ। अगर मैं सड़सठ पच्चीस से नहीं बना पा रहा हूँ तो बाहर से भी कुछ ले आइए, कुछ भी लाइए, कुछ भी लाइए, कुछ भी गुणा करिए, कुछ भी घटाइए बढ़ाइए भाग करिए, बस एक सौ एक बनाइए। आइए अब देखते हैं, अगर मैं सड़सठ का तीन गुना करूं तो मुझे लगता है साठ या एक सौ अस्सी, सात त्रिका इक्कीस, दो सौ एक हो जाएगा। अगर मैं सड़सठ का तीन गुना करूं तो दो सौ एक हो जाएगा, जबकि बनाना एक सौ एक है। तो अब बात है दो सौ एक को एक सौ एक कैसे बनाऊं, सौ घटा दूं। अब बात है सौ कहां से लाऊं, तो आप बोलेंगे सर पच्चीस का चार गुना कर दीजिए सौ, और इसमें से ये घटा दीजिए, हो गया एक सौ एक। सड़सठ का तीन गुना किया तो दो सौ एक हो गया, बनाना एक सौ एक था, यानी सौ कम करना पड़ेगा। सौ कहां से कम करूं, तो सर इसका चार गुना कर दो, पच्चीस सौ का सौ हो गया कम। अगर सच में ये बात सही है तो पचपन तिहा कितना हो जाएगा, एक सौ पैंसठ, और इसमें से घटा देते हैं सत्रह चौका अड़सठ, तो एक सौ पैंसठ में से अड़सठ घटाएंगे तो संतानवे आएगा। बिल्कुल बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। तो यही कहना चाह रहा हूं कि आप बाहर से भी कुछ ला सकते हैं। अगर आपका कुछ यही वो क्वेश्चन है जो exam हॉल में फंसा देता है, नहीं बन पा रहा है, बाहर से लाइए, बनाइए, खत्म करिए। अब आइए, ये पैंतालीस दिया और यहाँ उन्नीस चौका कितना हो जाएगा, ये हमें लग रहा है हो जाएगा एक सौ पैंतीस और ये छिहत्तर, तो छिहत्तर से एक सौ पैंतीस जाएंगे तो चौबीस और पैंतीस उनसठ, खत्म। अरे क्लियर है, बहुत बढ़िया। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, बात को आगे बढ़ाते हैं। एक सेकंड, आइए बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। लीजिए इस क्वेश्चन को भी आप ट्राई करिए, करिए एक बार ट्राई। अब मेरा मानना है कि आपने वीडियो को रोक के ट्राई किया होगा। अब ध्यान से देखिए, ये तो क्लियर है कि इस प्रश्न को हम पहले बाएं से दाएं ही सोचेंगे, क्योंकि छोटा और छोटा और बड़ा कॉम्बिनेशन है। अब बात है चौदह चार से इकतीस कैसे बनाऊं। अगर मैं ऐसे जोड़ लूं कि चौदह चार अट्ठारह, अट्ठारह में तेरह जोड़ने पे इकतीस हो रहा है, तो अड़तीस दस अड़तालीस, अड़तालीस में फिर इकतीस जोड़ने से उन्यासी हो जाएगा। यहाँ तेरह जोड़ना पड़ेगा, यहाँ इकतीस जोड़ना पड़ेगा। तेरह भी यहाँ कनेक्ट नहीं हो पाएगा, इकतीस भी कनेक्ट नहीं हो पाएगा। अच्छा, अगर मैं गुणा करूँ तो चौदह चौका छप्पन, छप्पन से पच्चीस कम इकतीस, और यहाँ अड़तीस गुणे दस तीन सौ अस्सी, उन्यासी से बहुत आगे निकल जाएगा। कुल मिला के क्लियर है कि चौदह चार से या अड़तीस दस से इकतीस या उन्यासी मैं जोड़ घटाना गुणा से तो नहीं बना सकता। अच्छा, वर्ग के बारे में सोचूंगा नहीं, क्योंकि वर्ग करूंगा तो बहुत आगे निकल जाऊंगा, तो वर्ग घन हो नहीं सकता, जोड़ घटाना गुणा भाग है नहीं, तो फिर क्या करें? यही बात मैं कर रहा हूँ, आप बाहर से भी कुछ ला सकते हैं। आप कोई हद पार कर जाइए, बाहर से कुछ भी लाइए, अपने हिसाब से लाइए, जिसमें मन करे उसमें जोड़ घटाना गुणा भाग करिए, बस बनाइए किसी तरह। अब मुझे लगता है अगर मैं इसका चार गुना कर दूं तो हो जाएगा चार चौका सोलह, और चौदह और सोलह जोड़ेंगे तीस, और एक और जोड़ दूं तो इकतीस। अगर ये बात सच में सही है तो दस का भी चार गुना कर दूं चालीस, अड़तीस और चालीस हो गया अठहत्तर, और अठहत्तर में एक और जोड़ दूं उन्यासी। मैं समझ चुका हूं कि दूसरे वाले को गुना चार करना पड़ेगा बाहर से लाके, और जोड़ के एक और जोड़ना पड़ेगा। तो फिर इसको भी चार गुना कर देते हैं, आठ चौका बत्तीस, बत्तीस तीस हो जाएगा बासठ, और बासठ और एक तिरसठ।
तो ये मैंने आपको एक आइडिया दे दिया कि जब missing number के क्वेश्चन आप दिए गए नंबरों से नहीं बना पा रहे तो बाहर से भी कोई नंबर लाके गुणा भाग कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल मैं आपका एक माइंड सेटअप बनाता चल रहा हूँ कि क्या-क्या आता है, क्या-क्या पता होना चाहिए। बाकी जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो अपने आप आपका माइंड जो है काम करने लगेगा। जब आप नॉर्मली नहीं बना पाएंगे तो अपने आप बाहर से लाके आप सोचना शुरू कर देंगे और बना ही ले जाएंगे। बाकी आप हमें सपोर्ट करिए, हम प्रैक्टिस सेशन आपके लिए लेके आएंगे। कमेंट में बताइए किस exam का प्रैक्टिस सेट करवाना है और वहाँ भी हम ऐसे प्रश्नों का आपको प्रैक्टिस खूब करवाएंगे। अरे क्लियर है? अब आइए थोड़ा सा लेवल और बढ़ाते हैं और कुछ और सिखाते हैं। हाँ, इसे देखिए एक बार। अगर इस क्वेश्चन को देखते ही आपने पेन उठा लिया जोड़ घटाना गुणा भाग करने के लिए या वर्ग घन करने के लिए या बाहर से कुछ लाने के लिए, तो भगवान आपको कभी माफ़ नहीं करेगा। अब सोचिए, भगवान आपको नहीं माफ़ करेगा तो एग्जामिनर कहाँ माफ़ करने वाला है। ये आपको एक नज़र में दिखना चाहिए, ये पाइथागोरस ट्रिपलेट है। अगर आप मैथ की जानकारी रखते हैं तो आपने पाइथागोरस ट्रिपलेट जरूर सु-, सुना होगा। पाइथागोरस ट्रिपलेट का मतलब हो गया समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाएं, समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाएं, कर्ण वर्ग बराबर लंब वर्ग प्लस आधार वर्ग। आपको ऐसा रटवाया जाता है कि कुछ ट्रिपलेट होते हैं जिन्हें हमें डायरेक्ट रट लेना चाहिए। मैंने दिशा दूरी में भी आपको रटवाया है। जैसा कि आप जानते हैं पाँच बारह तेरह ट्रिपलेट होता है, मतलब नजर पड़ा और ये समझ गया अरे ये तो ट्रिपलेट है, मतलब पाप लग जाएगा अगर मैं यहाँ जोड़ घटाना गुणा भाग कर दूं। ट्रिपलेट का मतलब समझ गए होंगे, पाँच का वर्ग प्लस बारह का वर्ग बराबर तेरह का वर्ग। आठ पंद्रह सत्रह एक ट्रिपलेट होता है, आठ का वर्ग प्लस पंद्रह का वर्ग बराबर सत्रह का वर्ग। बीस इक्कीस उनतीस एक ट्रिपलेट होता है, बीस का वर्ग प्लस इक्कीस का वर्ग उनतीस का वर्ग। तो सात चौबीस पच्चीस ट्रिपलेट होता है, सात का वर्ग प्लस चौबीस का वर्ग बराबर पच्चीस का वर्ग। तो कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाए, पाइथागोरस ट्रिपलेट सामने हो, सामने अभाज्य नंबर हो और आप एक नज़र में नहीं पहचान पा रहे, तो सोचिए कितना बड़ा गुनाह है। इसका मतलब आपके टीचर ने अच्छे से नहीं पढ़ाया है। और आप निश्चिंत रहिए, एकदम सही चैनल पे विजिट किए हैं। जब, जब आप एक बार ऐसे प्रश्नों को देखे रहते हैं तो अगली बार जैसे ही आता है दिमाग को हिंट होता है, क्लिक करता है कि अरे ये तो ट्रिपलेट है। तो कभी ट्रिपलेट सामने आए तो उसको एक नज़र में पहचाना करिए, ठीक है। तीन चार पाँच छः आठ दस ये सारे ट्रिपलेट हैं, समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाएं, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए। चलिए इसे देखिए, अगर इसे नहीं पहचाना तो बहुत पाप लगेगा, बता रहा हूँ। देखिए इसे, यहां भी आपको जोड़ घटाना गुणा भाग वर्ग घन सोचना ही नहीं था, ये भी ट्रिपलेट है, लेकिन इस बार कॉलम में ट्रिपलेट है। नौ बारह पंद्रह ट्रिपलेट बनाता है, नौ का वर्ग प्लस बारह का वर्ग बराबर पंद्रह का वर्ग, सात का वर्ग प्लस चौबीस का वर्ग बराबर पच्चीस का वर्ग, तो बारह का वर्ग प्लस पैंतीस का वर्ग बराबर सैंतीस का वर्ग, बारह पैंतीस सैंतीस ट्रिपलेट होता है।
आप चूंकि कंपटीशन की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप मैथ पढ़ते ही होंगे, और मैथ पढ़ते होंगे तो आपके टीचर ने आपको ट्रिपलेट जरूर रटवाया होगा। दिशा दूरी में हमने भी रटवाया है। और सच बता रहा हूँ, मैं डिस्क्रिप्शन में मे, मेरे भाई साहब मैथ पढ़ाते हैं, एक बार उनसे मैथ आप पढ़ के देखिए, सच बता रहे हैं, आप सारे चैनल को भूल जाएंगे, उतना बढ़िया मैथ आपको कोई नहीं पढ़ाएगा। वो भी फ्री में पढ़ाते हैं और एकदम डिक्शनरी वे में पढ़ाते हैं। अरे क्लियर है? तो ट्रिपलेट कभी दिखे तो आप एक नज़र में पहचान लिया करिए, ठीक है। अब आइए थोड़ा सा बात को और बढ़ाते हैं। जैसा कि हमने आपको शुरू में बताया था कि मैट्रिक्स फॉर्मेट के क्वेश्चन तीन तरीके से बनते हैं। पहला तरीका किसी दो से तीसरा बनाता है, दूसरा कभी आपस में समानता देता है, तीसरा कभी रो या कॉलम फिक्स कर देता है। तो हमें लगता है कि हमने पहले वाले पे आपको बहुत काम करा दिया, किसी दो से तीसरा कैसे बनता है, इसमें हमने काफ़ी अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया। अब आइए नियम नंबर दो पे थोड़ा सा काम कर लेते हैं। चलिए नियम नंबर दो का एक क्वेश्चन देखिए, आपको अब समझ में आएगा कि ये नियम नंबर दो पे क्यों काम कर रहा है। एक बार आप प्रयास करिए, फिर मैं बताता हूँ। देखिए, अगर आप इस प्रश्न को बाएं से दाएं सोचेंगे और अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप आठ और पच्चीस से छिहत्तर बना ले, तो हमें लगता है आपका प्रयास बेकार जाएगा। कैसे कैसे बना सकते हैं? एक तो आप ऐसे बना सकते हैं, सोचिए एक बार कैसे बना सकते हैं। एक तो आप ऐसे बना सकते हैं पच्चीस आठ तैंतीस, तैंतीस दूना छाछठ, दस छिहत्तर। अगर ऐसी बात है तो सोलह पाँच इक्कीस, जबकि यहाँ इक्कीस दूना बयालीस के बाद सात ही जोड़ रहे हैं, है ना, लग जाएगा। हमें लग रहा है ट्रिपलेट भी लग जाएगा क्या? हमें लग रहा है बन जाएगा। पता कैसे बन जाएगा? आ, हो जाएगा, ऐसे भी काम हो जाएगा मुझे लग रहा है। पच्चीस आठ तैंतीस, तैंतीस दूना छाछठ और छाछठ दस छिहत्तर, सोलह पाँच इक्कीस दूना बयालीस सात उनचास। मैं पूछूँ इस दस का रीजन क्या है, तो आप बोलेंगे सर इस दस का रीजन इस आठ से ज़्यादा, दो ज़्यादा। अगर ऐसी बात है तो इस सात का रीजन इस पाँच से दो ज़्यादा। अगर ऐसी बात है तो आइए करके देखते हैं। बाईस सात उनतीस, उनतीस दूना अट्ठावन और इसमें जोड़ेंगे सात से दो ज़्यादा नौ, तो अट्ठावन नौ सड़सठ और सड़सठ विकल्प में है, ख़त्म। हाँ ठीक है, चलिए ये ऐसे भी बन गया, मतलब मैं किसी दो से तीसरा बना ले गया। कुल मिला के मैं ये कहना चाह रहा हूँ कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहाँ समानता भी लग ही जाता है। जैसे यहाँ समानता भी लग रहा है, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। फिलहाल मैंने इसको ट्राई किया कि किसी दो से तीसरा बना और सही हो, देखिए बन गया। फिर से देखिए कैसे मैंने इनको जोड़ा तो पच्चीस आठ तैंतीस हो गया और छिहत्तर बनाना है तो तैंतीस दूना छाछठ दस छिहत्तर, ठीक है। यहाँ सोलह पाँच इक्कीस दूना बयालीस गुना दो किया था तो यहाँ भी गुना दो किया, सोलह पाँच इक्कीस दूना बयालीस सात उनचास, ठीक है। अब मैं ये सोचा यहाँ दस ही क्यों आया, हो सकता है इससे दो बढ़ा के लिया हो, यहाँ सात ही क्यों लिया, हाँ यहाँ भी दो ही बढ़ा के लिया है। तो अब मैं समझ गया, यहाँ भी मैं क्या करूँगा, बाईस सात उनतीस का दो गुना करूँगा अट्ठावन और जोड़ने के मामले में इसको दो बढ़ा के लूँगा नौ, अट्ठावन नौ सड़सठ, क्लियर है। अच्छा ये एक तरीके से और लग सकता था, ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये एक तरीके से और लग सकता था। पता किस तरीके से, यहाँ पे समानता भी हमें एक दिख रहा है, पता क्या समानता दिख रहा है, आठ त्रिका चौबीस एक पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर एक छिहत्तर, पाँच तिया पंद्रह एक सोलह, सोलह तिया अड़तालीस एक उनचास। अगर ये बात सही है तो सात त्रिक का इक्कीस एक बाईस, तो बाईस तिया छाछठ और एक सड़सठ। अभी भी हमारा आंसर सड़सठ आएगा। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो हमें एक नज़र में पहचान लेना चाहिए, यहाँ पे बनाने की क्या ज़रूरत है, ऐसे ही समानता आपस में नंबरों में दिख रहा है, लाओ वही समानता लगा देते हैं। फिलहाल आंसर एक ही आएगा, बाय डिफॉल्ट अगर दो लॉजिक लग भी रहे तो आंसर वही आएगा जो वो आ रहा था वही अभी भी आ रहा है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्राई करिए। हाँ, इसे देखिए, शायद इसे एक बार प्रयास करिए फिर बात समझ में आएगा। अगर मैं बाएं से दाएं सोचूं और मैं ये सोचूं नौ ग्यारह से पंद्रह बनाना है तो ग्यारह नौ बीस और बीस से पाँच कम, ठीक है। जबकि यहाँ दस तेरह तेईस, तेईस से एक ही कम, यहाँ पाँच कम कर रहा है, यहाँ एक ही कम कर रहा है, कुछ लॉजिक सेट नहीं हो रहा है। अच्छा, गुणा करेंगे तो बहुत आगे निकल जाएंगे, गुणा करेंगे बहुत आगे निकल जाएंगे, और वर्ग घन का कोई मतलब ही नहीं है, बहुत आगे निकल जाएंगे। तो कुल मिला के इस प्रश्न को आप बहुत अच्छे से देख पा रहे होंगे कि आप नहीं बना सकते, आप जोड़ घटाना गुणा भाग वर्ग घन करके नहीं बना सकते। तो अब आइए एक समानता देखने का प्रयास करिए। नौ से ग्यारह जाएंगे दो का गैप, और ग्यारह से पंद्रह जाएंगे चार का गैप, ठीक है। दस से तेरह लेंगे तीन का गैप, और तेरह से बाईस लेंगे नौ का गैप। अब आपको कुछ समझ में आने लगा हो क्या सर, पहले जो गैप ले रहा है अगली बार उसका वर्ग गैप ले रहा है, जो गैप ले रहा है अगली बार उसका वर्ग गैप ले रहा है। तो यहाँ पे अगर चार का गैप है तो अगली बार उसके वर्ग सोलह का गैप लेगा और उन्नीस सोलह पैंतीस हो जाएगा। मैं मानता हूँ ये रेयर बनता है, समानता वाले रेयर बनते हैं, लेकिन चूंकि बनते हैं इसलिए आपको ध्यान हमेशा रखना है। जरूरी नहीं रहता, ऐसा जरूरी नहीं रहता कि हर बार कुछ बनाएगा ही, हर बार कुछ बनाएगा ही, हर बार कुछ बनाएगा ही, ऐसा जरूरी नहीं रहता। कभी-कभी आपसी रिश्ते भी दे देता है। जैसे यहाँ जो गैप ले रहा है अगली बार उसके वर्ग का गैप ले रहा है, जो गैप ले रहा है उसके वर्ग का गैप ले रहा है, जो गैप ले रहा है उसके वर्ग का गैप ले रहा है। तो ऐसा भी अगर केस बनता है तो उसको आप एक नज़र में देखिएगा। अगर आपका किसी दो से तीसरा नहीं बन पा रहा है, बाहर से लाने पे भी कुछ नहीं बन पा रहा है, मतलब ए टू जेड जितना पीछे सिखाया सब लगा लिया, नहीं बन पा रहा है, तो आपस में समानता देखिएगा, जरूर कुछ दिखेगा। अरे क्लियर है? तो ये हमारा नियम नंबर दो था। अब आइए नियम नंबर तीन पे भी आपको थोड़ा सा काम करा देते हैं। वीडियो बहुत बड़ा ना होने पाए इसलिए जल्दी से बता के इसे खत्म करते हैं। चलिए इसे ट्राई करिए एक बार। अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप सात चार से अट्ठारह बना ले जाएंगे तो आप गलत सोच रहे हैं। कैसे सात चार से अट्ठारह कैसे बनेगा? सात चार ग्यारह और ग्यारह में यही सात वाला अट्ठारह, सात चार ग्यारह और यही सात अट्ठारह, तो नौ पाँच चौदह, चौदह में यही पाँच उन्नीस होना चाहिए, नहीं, नहीं हो पा रहा है। और कोई तरीका?
सात चौका अट्ठाईस से दस कम अट्ठारह, तो पाँच नौ पैंतालीस से दस कम पंद्रह तो नहीं होता। तो सात चार से मैं जोड़ के घटा के गुणा करके वर्ग करके घन करके हमें लगता है मैं सात चार से अट्ठारह नहीं बना पाऊंगा, वर्ग घन करूंगा तो आगे निकल जाऊंगा। और मुझे लगता है मैं बाहर से कुछ ला के बनाने का प्रयास करूँ तो भी नहीं बनेगा। सात दूना चौदह कर दूँ और चार अट्ठारह तो पाँच दूना दस नौ उन्नीस, कुल मिला के नहीं बनेगा। अच्छा, कुछ समानता देखना चाहो तो क्या समानता है यहाँ पे, तो यहाँ तीन का गैप है, यहाँ ग्यारह का गैप है, जबकि यहाँ पे चार का गैप है, दस का गैप हो जा रहा है। तो कुछ मिला के समानता भी एक जैसा नहीं आ रहा है। जैसे यहाँ तीन का गैप हो जा रहा है और यहाँ पे ग्यारह का गैप हो जा रहा है। यहाँ भी कुछ समानता देना चाहो तो यहाँ चार का गैप, जबकि यहाँ पे दस का गैप, तो समानता भी कुछ जो है एक जैसा नहीं आ पा रहा है। मतलब कुल मिला के मैं बना भी नहीं पा रहा हूँ, समानता भी नहीं आ पा रहा है। तो अब क्या करें, तो नियम नंबर एक है कि किन्हीं दो से तीसरा बनाइए, बन जाता है। नियम नंबर दो है आपसी कुछ समानता देखिए, दिख जाता है, नहीं दिख रहा है। तो नियम नंबर एक नियम नंबर दो काम नहीं कर रहा है। तो नियम नंबर तीन क्या कहता है कि कभी-कभी रो या कॉलम फिक्स कर देते हैं। अगर मैं इन रो के सारे नंबरों को जोड़ूं तो अट्ठारह सात पच्चीस चार हो रहा है उनतीस, पंद्रह पाँच बीस नौ उनतीस। तो अब मैं समझ चुका हूँ यहाँ भी मुझे कुछ नहीं करना है, बस बनाना है उनतीस। अब बात है उनतीस कैसे बनेगा, तो दस ग्यारह इक्कीस, इक्कीस में आठ जोड़ेंगे, हो गया उनतीस खत्म। अरे क्लियर है? तो इस पॉइंट के लिए भी आपको अलर्ट रहना है, कभी-कभी रो या कॉलम फिक्स करता है। एक अनुभव के बाद आप समझ जाएंगे कि हाँ चलो, एक नज़र में समझ जाएंगे यहाँ तो योग फिक्स है, लेकिन वो एक नज़र में तब कर पाते जब आपके टीचर ने सारे पैटर्न पढ़ाया हो और आप निश्चिंत रहे, मैं आपको सारे पैटर्न ही तो करा रहा हूँ। चलिए इसे और ट्राई करिए एक बार। अगर आप ये सोच रहे हैं कि सात छः से बीस बनाए तो सात दूना चौदह में यही छः बीस, लेकिन चार दूना आठ में यही सोलह, तेरह तो नहीं होगा। वर्ग या घन करके छः सात से बीस तो नहीं बना सकता। अच्छा, कुछ समानता देना चाहूँ तो छः से बीस में अगर समानता दूँ तो एक तो चौदह का गैप है, लेकिन यहाँ तीन ही का गैप है। अगर मैं गुना तीन प्लस दो का समानता दूँ तो यहाँ ऐसा हो ही नहीं पाएगा। तो कुल मिला के यहाँ भी ना समानता लग पाएगा ना किन्हीं दो से तीसरा बन पाएगा। तो क्या करें, तो एक बार रो कॉलम फिक्स करके देखते हैं। तो अगर मैं रो कॉलम फिक्स करके देखूँ तो मुझे समझ में आ रहा है, आ, क्या समझ में आ रहा है कि अगर मैं रो में देखूँ तो छब्बीस सात तैंतीस हो रहा है, और सोलह तेरह उनतीस चार तैंतीस हो रहा है, तो कुछ यहाँ भी भर दिया जाए कि तैंतीस हो जाए, तो हमें लग रहा है बाईस ग्यारह ऑलरेडी तैंतीस हो गया, जीरो ही रखेंगे तो अपने आप तैंतीस हो जाएगा। अरे क्लियर है, बहुत बढ़िया। तो हमने आपको तीन नियम में, तीनों नियम में हमने आपको एकदम एक्सपर्ट बना दिया है। मेरी तरफ से नियम नंबर एक पे आज तक जितने वैरायटी बने थे, हर एक वैरायटी, वैरायटी पे लगभग लगभग हमने आपको काम करा ही दिया है। तो नियम नंबर एक से भी आप फैमिलियर हो गए, नियम नंबर दो से भी फैमिलियर हो गए, नियम नंबर तीन से भी फैमिलियर हो गए। अरे क्लियर है। चलिए एक स्पेशल क्वेश्चन हम आपको करा देते हैं जो अक्सर exam में पूछ लेता है और विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं, इसको कैसे करना है। एक बार आप सोचिए फिर मैं बताता हूँ।
आइए बताता हूँ इस क्वेश्चन में नया क्या है। अभी तक आपने जो, अ, missing number के मैट्रिक्स फॉर्मेट में क्वेश्चन देखे थे, ऊपर तीन है नीचे तीन है तो बीच में भी तीन हो, ऐसी हमें आदत है। लेकिन यहाँ तो वक्त हालात सब बदल गए, ऊपर तीन है नीचे तीन है लेकिन बीच में तो नौ है। अब बात यह है कि अगर बीच में नौ है और हमें तीन ऊपर तीन नीचे बीच में ही तीन ही रखना हो तो इस नौ को तीन कैसे बनाया जाए? तो आपका जवाब होगा सर अगर आप नौ को तीन बनाना चाहते हैं तो तीन तीन के तीन पेयर बना दीजिए, एक पेयर, दो पेयर और ये तीन पेयर। जैसे अब ये एक का काम कर रहा है, जैसे ये एक दो तीन है, यहाँ एक दो तीन है, वैसे ही हम इसे एक, इसे दो, इसे तीन मान लेंगे। अब आइए लॉजिक सेट करते हैं। यहाँ एक उठाऊं तो अट्ठाईस उठेगा, नीचे से एक उठाऊं तो चौदह उठेगा, और बीस से एक उठाऊं तो छप्पन, आठ और सात उठेगा। अब इसमें लॉजिक सेट करने का प्रयास करिए, बड़ा ही ज़बरदस्त लॉजिक है, मैं समझा रहा हूँ आपको। इसमें अगर मैं एक लॉजिक बनाऊँ तो ये छप्पन चौदह से चार बार में गुना हो रहा है, चौदह चौका छप्पन, और ये अट्ठाईस सात से गुना हो रहा है, सात चौका अट्ठाईस, और फिर ये चार और ये चार जोड़ के हम बीच वाला आठ बना सकते हैं। अगर सच में यही लॉजिक है तो आइए कंफर्मेशन करते हैं। यहाँ उठा लेते हैं दूसरा वाला चौवन, नीचे से दूसरा वाला उठा लेते हैं तेरह, और बीस से दूसरा वाला उठा लेते हैं पैंसठ, आठ, अट्ठारह। अब यही लॉजिक यहाँ कंफर्मेशन करूँ तो तेरह पच्चीस पैंसठ, अट्ठारह तिया चौवन, और फिर से ये तीन और पाँच मिलके हो गया आठ। बस करिए, मैं लॉजिक समझ चुका हूँ यहाँ पे क्या लॉजिक है, तो बस यही लॉजिक तीसरे वाले में इंप्लीमेंट कर देना है। तीसरा उठाया बत्तीस, यहाँ से तीसरा उठाया बारह, और यहाँ से तीसरा उठाया चौरासी क्वेश्चन मार्क आठ। अगर यही लॉजिक यहाँ लगाऊं तो बारह सत्ते चौरासी, आठ चौका बत्तीस, और फिर यही सात और चार जोड़ दूँ ग्यारह, खत्म। तो ये आपको एक नया क्वेश्चन जरूर मिला होगा, और ये कोई मेरा, मेरा बनाया हुआ प्रश्न नहीं है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है। और मैं चाहता हूं कि मैं मेरे विद्यार्थियों के साथ थोड़ा भी नाइंसाफ़ी ना करूं, जितने वैरायटी बने वो मैं सब आपको करा दूं ताकि आप exam में एक भी क्वेश्चन छोड़ के ना आए। इस क्वेश्चन में आपने एक चीज़ ज़रूर सीखा होगा, ऊपर तीन है, नीचे तीन है और बीच में नौ है, तो नौ को हम तीन बना सकते हैं, फिर लॉजिक ढूंढ के आंसर कर सकते हैं। चूँकि मैं सिखा रहा था तो मैं इतना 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 लिखा हूँ, सिखाना नहीं होता तो मैं ये बिना लिखे सॉल्व करके दिखा देता। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, बिना लिखे हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए आप।
चलिए आइए दिखाते हैं exam हॉल में क्या ऐसे सॉल्व करेंगे। नहीं, exam हॉल में ऐसे सॉल्व नहीं करेंगे। देखिए फिर से देखिए, इसी तरह का एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, यहाँ भी वही हाल है, ऊपर तीन है, नीचे तीन है और बीच में नौ है। तो कुछ नहीं करिए, यहाँ से पहला ये काम करेगा, यहाँ पहला ये काम करेगा और यहाँ पहला ये काम करेगा। अब आराम से आप इसको देखिए, इनको देखिए और इनको देखिए, लॉजिक बनाने का प्रयास करिए। ध्यान से सुनिएगा, कुछ सोचिएगा नहीं, अभी मैं जो बोल रहा हूँ वही सोचिएगा बस। ये तेरह सत्ते इक्यानवे है, तेरह सत्ते इक्यानवे है, ये दो चौका आठ है, ये सात बार जा रहा है और ये चार बार जा रहा है। तो अब बताइए, समझ गए सभी लोग, ये तेरह सत्ते इक्यानवे और दो चौका आठ, ये सात बार और ये चार बार, तो सात चार से अट्ठाईस कैसे बनेगा सर? सीधा सीधा सात चौका अट्ठाईस। अरे क्लियर हुआ? तेरह सत्ते इक्यानवे, दो चौका आठ, तो ये सात और ये चार गुणा करेंगे सात चौका अट्ठाईस। अरे क्लियर है, बहुत बढ़िया। कंफर्मेशन करना है तो यहाँ से दूसरा वाला ये लीजिए, दूसरा वाला ये लीजिए, दूसरा वाला ये लीजिए। अब देखिए सत्रह चौका अड़सठ और ग्यारह पचे पचपन, तो ये चार बार और वो पांच बार, तो वो चार पंजे बीस, खत्म। ऐसे ही यहाँ पे मैं सेट करना चाहूँ, तीसरे वाले में यही इम्प्लीमेंट करना चाहूँ तो आराम से इम्प्लीमेंट मैं कर सकता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है। कैसे? ये नौ त्रिक्का सत्ताईस और ये सात वटे छप्पन, तो यहाँ तीन बार वहाँ आठ बार, तो तीन वटे चौबीस, खत्म। तो exam हॉल का ये अप्रोच होता है। अरे क्लियर है? तो missing number मैंने आपको पढ़ा के ख़त्म कर दिया। अब जितने भी मैट्रिक्स टाइप के जितने भी missing number हैं, मैंने लगभग लगभग सारे पैटर्न कवर कर दिए हैं। अब आप कोई भी मैट्रिक्स फॉर्मेट का क्वेश्चन लगाएंगे बहुत आराम से बहुत प्यार से कर ले जाएंगे। अगर वीडियो आपको सच में अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर शेयर किया करिए और वीडियो को जाते जाते एक बार लाइक ज़रूर कर दिया करिए, क्योंकि आपके लाइक से हमें पता चलता है कि हमारा वीडियो आपके काम आ रहा है या नहीं आ रहा है, और फिर हम आपके लिए और ज़्यादा मेहनत कर पाते हैं। आप लाइक नहीं करेंगे तो हम आपके लिए मेहनत नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमें लगेगा कि शायद मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में नहीं आ रहा है या आप हमें नहीं पसंद कर रहे हैं। तो आपके लाइक से, आपके सब्सक्राइब से, आपके शेयर से हमारा मनोबल बढ़ता है, तो हम आपके लिए और ज़्यादा मेहनत कर पाते हैं। तो missing number इसी के साथ ख़त्म होता है। अच्छा, missing number एक और बनता है, ऐसे फिगर में देता है, कभी इस फिगर में देता है, कभी इस तरह के फिगर में देता है, कभी ऐसे त्रिभुजाकार फिगर देता है ना, ऐसा भी देता है, बहुत सारे फिगर है, फिर इस तरह देता है। तो अगर आप कहेंगे, अगर आप कहेंगे कि सर फिगर वाले भी missing number करा दो, तो मैं आपके लिए पार्ट टू लेके भी आ जाऊंगा। अगर आपको चाहिए होगा फिगर वाला भी, तो उसके लिए भी आप कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा, हम आपको फिगर वाले पे भी एक वीडियो ज़रूर ला देंगे। अरे क्लियर है? चलिए अब मिलेंगे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।